गुड इवनिंग बेटा। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने जा रहे हैं। कल तक हमने Galvenometer पढ़ लिया था। I hope आपने देख लिए हैं, दो लेक्चर Galvenometer पे हम कर चुके हैं, जिसमें हमने उसकी कंस्ट्रक्शन, वर्किंग और सेकंड में कुछ सेंसिटिविटी के बारे में सुन लिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है ये आज का और एक कल का, दो सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक नंबर के क्वेश्चंस यहाँ से उठते हैं पेपर में, यहीं से उठेंगे, बता दूं आपको, और बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले सुनना। अगर आपको याद हो तो Galvenometer के सेकंड पार्ट में मैंने एक सेंटेंस बोला था। क्या सेंटेंस बोला था कि ये स्प्रिंग बहुत डेलिकेट है, बहुत सॉफ्ट है, स्ट्रिप जो लगी थी वो भी बहुत सॉफ्ट थी। तो होता क्या है, जैसे ही ज़्यादा करंट इसमें आती है, जब हमारी सर्किट में ज़्यादा करंट होती है, मैंने Galvenometer लगा दिया, मैंने Galvenometer लगा दिया और सर्किट में करंट कैसी है, ज़्यादा है, तो होता क्या है कि वो तेज़ी से टॉर्क लगता है, ज़्यादा टॉर्क लगता है और कॉइल क्या हो जाती है, टूट जाती है और हमारा Galvenometer उसके बाद यूजलेस हो जाता है। कॉइल टूटने का मतलब क्या है, वो स्ट्रिप टूट जाती है या स्प्रिंग टूट जाती है, जनरली वो स्प्रिंग टूट जाती है। तो अब इस सिचुएशन से बचने के लिए कुछ उपाय है हमारे पास। वो उपाय क्या है वही हम आज सीखेंगे, और वो उपाय है, सामने नाम लिखा है Shunt. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Shunt का पहले तो एक छोटा सा मीनिंग समझ लें। Shunt नाम सुनते ही आपको कुछ याद आना चाहिए, कुछ बता दूं मैं आपको ताकि हमेशा याद रहे। कोई बहुत छोटी रेजिस्टेंस, कोई वेरी स्मॉल रेजिस्टेंस अगर कनेक्ट कर दी जाए पैरेलल में, किसी भी सर्किट के या किसी भी कंपोनेंट के पैरेलल में अगर कोई बहुत छोटी रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दी जाए तो उसको बोलते हैं Shunt. सुना कुछ? Shunt का मतलब क्या हुआ? A very small resistance connected in parallel. Parallel में कोई बहुत छोटी रेजिस्टेंस, मैंने बोला कि 0.002 ओम की रेजिस्टेंस अगर मैं पैरेलल में लगा दूं, 0.1 की रेजिस्टेंस पैरेलल में लगा दूं, तो वो पैरेलल में लगी हुई रेजिस्टेंस को नाम क्या देते हैं, Shunt बोलते हैं। यानी कि आप अगर ये बोलें कि मैंने Shunt पैरेलल में लगा दी तो गलत है। Shunt का मतलब ही क्या है, रेजिस्टेंस या small resistance connected in parallel, this is shunt for you. Clear इतनी बात? अब अभी मैंने बोला क्या था और क्यों यूज करेंगे वो अब मैं समझता हूं।
पहले तो आप एक काम समझ गए होंगे अब तक क्यों मैं इसका, इसको पिक्चर में लेके आ रहा हूँ। टॉपिक की शुरुआत जान ली है आपने, क्या थी कि हमारा Galvenometer ज़्यादा करंट झेल सके, क्योंकि सर्किट में ज़्यादा करंट हुई, मैंने Galvenometer लगाया, सेंस करने के लिए लगाया था मैंने, बस हल्का फुल्का हिल जाता तो बात समझ में आ जाती क्योंकि सेंस कर रहे थे हम। लेकिन वो क्या होता है, इतना ज़्यादा सेंसिटिव हम बना देते हैं Galvenometer को, और सेंसिटिव पता है क्यों बनाते हैं, ताकि छोटे से छोटा डिफ्लेक्शन मेजर कर सके। अब हम एक ही काम तो कर सकते थे, हम उसको ज़्यादा सेंसिटिव बना दिया तो उससे हुआ क्या कि वो छोटी छोटी करंट तो मेजर करने लग गया, लेकिन जैसे ही थोड़ी ज़्यादा करंट आई तो वो ज़्यादा डिफ्लेक्ट हुआ और ज़्यादा डिफ्लेक्ट हुआ यानी कि उसने हमारे Galvenometer की ऐसी तैसी हो गई, खराब हो गया, फूक गया, कॉइल टूट गई, कॉइल टूट गई कह देते हैं, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि स्प्रिंग टूट गई। तो इन सब चीज़ों से अवॉइड को, को अवॉइड करने के लिए हम Shunt यूज़ करते हैं। अब कैसे करते हैं वो मैं समझा रहा हूँ। उसके लिए हमें थर्ड चैप्टर में थोड़ा सा घुसना पड़ेगा। थर्ड चैप्टर की दो तीन बातें बताऊंगा, फिर हम वापस आते हैं अभी वापस से इस चैप्टर में। सुनना, पहली पंचलाइन थर्ड चैप्टर में भी पढ़ाई थी, कोई भी दो रजिस्टर अगर पैरेलल में कनेक्टेड हैं, कोई भी दो रजिस्टर अगर पैरेलल में कनेक्टेड हैं, तो पहली पंचलाइन कि उनका इक्विवेलेंट, उनका इक्विवेलेंट जो छोटा वाला होता है उससे भी कम होता है। पहली पंचलाइन सुन ली, कोई भी दो रजिस्टर अगर पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो उन दोनों का इक्विवेलेंट जो होगा वो कैसा होगा, उन दोनों के टोटल से, उन दोनों में जो सबसे छोटा उससे भी कम होगा। बड़ा लंबा सेंटेंस है। मैंने बोला ये वन ओम का है, ये थाउजेंड ओम का है। अब मैं बोलूं ये पैरेलल में अगर कनेक्टेड है, मान लिया ये पैरेलल में कनेक्टेड है, देखिए पैरेलल में कनेक्टेड हो गए हैं, तो अब मैं आपसे बोलूं कि कुछ मुझे आता हो ना आता हो, मैं इतना जरूर बोल सकता हूं कि जो इक्विवेलेंट इन दोनों का आएगा वो इन दोनों में जो सबसे छोटा है उससे भी छोटा होगा, यानी कि इनका इक्विवेलेंट वन ओम से भी छोटा आएगा। ये बात दिमाग में बसा लेना आपने, थर्ड चैप्टर में भी बोली थी, आज फिर बोल रहा हूं, नहीं विश्वास है तो देख लीजिएगा। आर इक्विवेलेंट दो रेजिस्टेंस का क्या होता है, पैरेलल में लगे होते हैं, प्रोडक्ट अपॉन सम, इसमें डाउट मत करना आप। प्रोडक्ट अपॉन सम करेंगे, इन दोनों का प्रोडक्ट कर दीजिए तो थाउजेंड आया, सम कर दीजिए तो वन थाउजेंड वन हो गया। क्या ऑब्वियसली ये नंबर वन से छोटा नजर आ रहा है? क्या ये वन से छोटी हो गई है? अरे एक हज़ार में एक हज़ार एक से डिवाइड करेंगे तो वन से थोड़ा छोटा ही तो आएगा, पॉइंट नाइन नाइन करके कुछ आ जाएगा, पॉइंट नाइन एट करके कुछ आ जाएगा, वन से छोटा आया ना। यही तो मैं बोल रहा था कि इनका इक्विवेलेंट जो छोटा है उससे भी छोटा होगा। पहली बात दिमाग में सुन ली।
काम आएगी ये, काम आएगी, आने वाले दो तीन दिनों में हम इसी पे चर्चा करेंगे। बहुत ज़रूरी बातें हैं, समझ में नहीं आता जो अब शुरू होने वाला है वो लोगों को याद रहता है, समझ में किसी के नहीं आता है, तो इसलिए बहुत केयरफुल हो जाइए। आप इकलौते ऐसे बच्चे नजर आएँ जिसको ये समझ में आया हो। चलिए पहली बात खत्म कर ली, अब दूसरी बात पे आते हैं। मैंने आपको एक बात बताई थी, करंट हमेशा वो पाथ फॉलो करती है जहां रेजिस्टेंस कम मिलती है, पता है। अगर मैं बोलूं यहां से करंट गई, कितनी गई वो बात की बात है। मैंने बोला सपोज करिए 10 एम्पियर क्या करंट, करंट गई, मान लो 10 एम्पियर, मुझे बैटरी नहीं पता कितने वोल्ट की, तो मैं अभी कैलकुलेशन एग्जैक्ट पे नहीं जा रहा हूं, जस्ट बोला कि यहां से 10 एम्पियर की करंट आई, तो मेजॉरिटी ऑफ द करंट कहां से जाएगी? यहां पे डिवाइड होगी करंट, ये तो कंफर्म है ना, कुछ करंट ऊपर जाएगी कुछ इधर आएगी, डिवाइड हो गई। तो मेजॉरिटी ऑफ द करंट किस तरफ जाएगी? 1 ओम के पास जाएगी या 1000 ओम के पास जाएगी? आप बोलेंगे सर ये तो मुझे बहुत पहले से आता है कि करंट वो पाथ फॉलो करती है जहां रेजिस्टेंस कम होती है। इसको मैथमेटिकली भी प्रूव कर सकते हैं हम लोग, अगर इसकी बैटरी कुछ मान लें तो V equals to I R से ही पता चल जाएगा। अरे I equals to V upon R होता है, I equals to V upon R होता है, दोनों का पोटेंशियल क्या सेम है? तो रेजिस्टेंस जिसकी ज़्यादा होगी वहां पे करंट कम होगी, इसमें इतना क्या सोचना है। उसको मैं थोड़ा सुंदर बना के बोल दिया कि करंट कम रेजिस्टेंस वाला पाथ फॉलो करती है, तो कम रेजिस्टेंस वाला पाथ फॉलो करती है, मैक्सिमम करंट कहां से चली जाएगी, यानी कि मोर करंट कहां से जाएगी, इस 1 ओम से, जितनी कम रेजिस्टेंस उतनी ज्यादा करंट। और दूसरा लेस करंट कहां से जाएगी, अरे लाइन सुन ली है, ये बातें दिमाग में बस जानी चाहिए, बस जाएं, सुन ली, क्या बस जाए, करंट कम रेजिस्टेंस वाला पाथ फॉलो करती है, तो ज़्यादा करंट कहाँ जाएगी, 1 ओम में, कम कहाँ जाएगी, 1000 ओम में। सुन ली इतनी बात। अब दो बातें जो मैंने सिखानी थी मैंने सिखा ली हैं। अब मैं आता हूं अपने टॉपिक पे, Shunt पे। क्लियर? अब तक तो थोड़ी बहुत कहानी समझ में आ गई होगी। अब Galvenometer को रिप्रेजेंट करने का क्या जरिया है, कैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं? इतना बड़ा बार बार Galvenometer का डायग्राम नहीं बनाएंगे। जैसे आपने सीखा होगा बचपन में, एमीटर को रिप्रेजेंट कर देते थे ए से, वोल्ट मीटर को रिप्रेजेंट करते थे वी से, in the same way galvanometer को रिप्रेजेंट करते हैं जी से। ऐसा कर चुके हैं हम लोग, शायद व्हीट स्टोन ब्रिज हमने पढ़ा था, तब हमने किया था, है ना, आई थिंक सबको याद है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो Galvenometer को रिप्रेजेंट किससे करते हैं, जी से। अब मैंने बोला ये एक Galvenometer है जी, क्या है इसकी, ये Galvenometer जी है, रिप्रेजेंटेशन है।
ये तो पता ही होगा टेंथ क्लास से कि करंट मेजर करने वाले इक्विपमेंट्स सीरीज में लगते हैं और वोल्टेज वाले पैरेलल में लगते हैं। अगर मुझे वोल्ट मीटर लगाना होता है तो पैरेलल में लगाता हूँ, और एमीटर या कोई इस तरह की चीज़ लगानी होती है जिससे करंट मेजर हो या डिटेक्ट हो, उसको कहाँ लगाते हैं, सीरीज में। चलिए, मुझे ये रजिस्टर था, इससे करंट सेंस, करंट डिटेक्ट करनी थी इस सर्किट में, तो मैंने Galvenometer को अटैच कर दिया। मान लिया करंट कितनी आ रही थी, आई आ रही थी सर्किट में। तो अब क्या हो रहा है, ये करंट इतनी ज्यादा है कि हमारे इसको खराब कर देगी। तो मैं चाहता क्या हूं, मैं चाहता क्या हूं, मेरा Galvenometer बचा रहे और डिटेक्शन भी हो जाए, डिटेक्शन भी हो जाए और Galvenometer भी जिंदा बचा रहे। तो एक उपाय मेरे पास ये है कि करंट इस Galvenometer से कम पास हो, यानी कि ज्यादा करंट कहां चली जाए, ज्यादा करंट ये रास्ता छोड़ दे, ज्यादा से ज्यादा करंट इस रास्ते को छोड़ दे, यानी कि ये करंट जो जा रही थी हमारी सीधी सीधी Galvenometer में, वो ज्यादा ना जाए, इतनी जाए कि हमारा Galvenometer झेल सके। तो मैंने क्या किया, इसके साथ पैरेलल में एक छोटा सा नन्ना सा रजिस्टर लगा दिया। क्या लगा दिया, छोटा सा नन्ना सा रजिस्टर लगा दिया। उस छोटे से नन्हे से रजिस्टर को मैंने एस से डिनोट कर दिया। अच्छा लगेगा। अब छोटा सा रजिस्टर पैरेलल में लग गया तो इसको क्या नाम दे देंगे, Shunt, इसलिए डिनोट किससे कर दिया, एस से। अब होगा क्या, ये बहुत छोटा है और ये Galvenometer, अच्छा हाँ एक बात तो मैंने बताई नहीं, बता तो दी है पिछले लेक्चर में, Galvenometer जो है क्या उसके पास कुछ रेजिस्टेंस है, है या नहीं है? शायद जिक्र किया था मैंने कि उसमें जो टर्न्स लगे हैं, कॉइल लगी है, वो कॉइल वायर ही तो है, और अगर वो कॉइल एक वायर है तो वायर की कुछ रेजिस्टेंस होगी, यानी कि Galvenometer की भी कुछ रेजिस्टेंस है, Galvenometer की भी कुछ रेजिस्टेंस है, और उससे भी कम रेजिस्टेंस, बहुत छोटी रेजिस्टेंस मैंने कहां कनेक्ट कर दी है इसके साथ पैरेलल में, और उस पैरेलल में लगी रेजिस्टेंस को क्या बोलते हैं, Shunt बोलते हैं। तो हुआ क्या, हुआ क्या, अब दो रजिस्टर सामने दिख रहे हैं, करंट यहां पहुंची तो दो जगह डिवाइड होगी, दो जगह डिवाइड होगी, कुछ करंट आगे जाएगी, कुछ इस तरफ रास्ते आएगी। तो किसमें ज्यादा करंट आएगी आप खुद बोलिएगा। क्या ये बहुत छोटा रजिस्टर है, दिस इज वेरी स्मॉल, तो करंट किस रास्ते को ज्यादा फॉलो करेगी, ज्यादा करंट कहां चली जाएगी, ज्यादा से ज्यादा करंट इस Shunt में आ जाएगी, और कम से कम करंट कहां जाएगी, Galvenometer में। और अगर Galvenometer में करंट कम गई, इसका मतलब वो Galvenometer अब खराब होने से बच जाएगा, वो Galvenometer अब खराब होने से बच जाएगा, और हमारा Galvenometer डिफ्लेक्शन तो अभी भी करेगा, क्योंकि करंट तो उसमें जा रही है, तो वो डिफ्लेक्शन तो अभी भी करेगा, लेकिन क्या होने से बच गया, उसकी कॉइल टूटने से बच गई, उसकी स्प्रिंग टूटने से बच गई, क्योंकि हमने मेजॉरिटी ऑफ द करंट को कहां से बाईपास कर दिया, इसको बोलते हैं करंट को बाईपास कर दिया, और बाईपास बना दिया है, और इस बाईपास के सहारे करंट चली गई है। कुछ सुना? तो Shunt क्या हुई, अब समराइज कर देते हैं चीज़ों को। Shunt क्या हुई? Shunt क्या है? कोई स्मॉल रेजिस्टेंस जो पैरेलल में कनेक्टेड हो, कोई वेरी स्मॉल रेजिस्टेंस जो पैरेलल में कनेक्टेड हो, उसका Galvenometer में क्या काम है? उसके दो काम है, अभी एक ही काम बताया मैंने, एक अभी बताऊंगा अगले लेक्चर में। क्या काम है उसका? उसका काम यह है कि अपने Galvenometer को एक्सेस करंट से प्रोटेक्ट करना। तो हम लिख सकते हैं it is used, used to protect the galvanometer from excess current. अगर किसी ने ना देखा हो तो बता दें, जब हम जनरली Galvenometer को कनेक्ट करते हैं ना, तो जो निडल है उसकी इतनी भड़बड़ा के आगे बढ़ती है कि वो ऐसा लगता है मीटर को तोड़ के बाहर निकल जाएगी अभी, ऐसा फील आता है। और यही वो सिचुएशन है, वर्स्ट सिचुएशन है, जब आपको ऐसा फील आ जाना चाहिए कि अब Galvenometer गया, अब दोबारा नहीं काम करेगा ये। क्यों? क्योंकि वो आपने इतनी एक्सेस करंट उसमें दे दी है, जितनी सर्किट उसकी क्षमता नहीं है जितनी झेलने की, उतनी आपने करंट दे दी है, तो निडल वहीं अटक जाती है, लौटती नहीं, क्योंकि टूट जाती है उसकी स्प्रिंग जो उसको वापस लेके आ सकती थी, रिस्टोरिंग टॉर्क प्रोड्यूस करती, खत्म हो गई। तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं? Shunt पेपर में बहुत बार क्वेश्चन आता है, what is the use of shunt. तो एक यूज मैंने अभी डिस्कस किया है, सिर्फ एक यूज डिस्कस किया है अभी, एक और यूज है, वो हालांकि इस नाम से नहीं होगा, वो दूसरे तरीके से बताऊंगा। चलिए, इतना आपने नोट कर लिया है, क्या करते हैं आपको समझ में आ गई होगी बात। अब आगे बढ़ते हैं अगले लेक्चर में, तब बात करेंगे कि क्या करना है। टिल then notes बनाते रहिए, बना नहीं रहे हैं, ना ही कोई नोट्स सेंड करता है, ना ही कोई कुछ कर रहा है, कोई सब एकदम ऐसे ही शांति सा माहौल बना के रखे हैं। गलत है ये, थोड़ा सा पता नहीं, मैं कुछ नहीं कहूँगा।